हेलो एवरीवन, स्वागत है pw only ias में। आज है चैप्टर नंबर 48, द एनसीएससी, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी सर, क्या वजह है कि इसको हम लेके आए हैं? देखिए, हमारे इतिहास में ये एक पॉइंट रहा है कि हमने कई सारी बैकवर्ड कम्युनिटीज के साथ नाइंसाफी करी है, इनजस्टिस करी है, एंड उस इनजस्टिस को करेक्ट करने के लिए हमारे संविधान ने ही ये मेंशन किया कि ऐसा है, ऐसी हमारे यहाँ कुछ कम्युनिटीज हैं, कुछ ऐसे हमारे, आ, संप्रदाय हैं जिनको हमें अपलिफ्ट करना है और बाकियों के बराबर लेके आना है। ठीक है, तो संविधान ने ही बोला कि देखो ऐसा है, जब आप इसको बनाना, इस आयोग को, पहले तो स्पेशल ऑफिसर ही चाहिए था, उसके बाद हमने आयोग बनाया, खैर अभी देखते हैं वो आगे। तो एनसीएससी को जब बनाने का मिशन था, विजन था, तो यही था कि ये पहली बात तो संवैधानिक होनी चाहिए, ठीक है, ये इनकी अपनी विजन है, ये हमने इनकी वेबसाइट से लिया है। तो और ये जब बने, ये भलाई के लिए बने, वेलफेयर के लिए बने, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बने, और सारे जो अनुसूचित जाति, जनजाति या बैकवर्ड क्लासेस के जो कम्युनिटीज के जो लोग हैं, जो उनके साथ नाइंसाफी हुई है, उसमें सुधार हो सके, उनके लिए सेफगार्ड आ सके, ताकि बाकी हमारे और जो सिटीजन्स हैं वो कभी इनके ऊपर कोई एट्रोसिटी ना कर पाए जो पहले हुआ करती थी। ठीक है, अब इसको ध्यान में रखते हुए एनसीएससी का गठन हुआ कि भाई सोशल इनका भाई बेनिफिट हो सके, सोशल इनका डेवलपमेंट हो सके, इनका एजुकेशनल ग्रोथ हो सके, इनकी इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके, सारी चीजें, इनकी अपना कल्चर, अपनी परंपराएं, सब कुछ अपने सलामत रहें, जीवित रहें, हर चीज। तो आर्टिकल 338 ने ही इसकी कल्पना कर रखी थी। अब ये याद रखना कि ऐसे नेशनल के नाम से बहुत सारे और भी कमीशन हैं, पर ये बाकी सारे कमीशन स्टैट्यूटरी हैं। ये हुआ एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, और जो आ, क्योंकि ये बना है संविधान से ही, मैं आपको बता चुका हूं पहले, जिसका जिक्र संविधान में हो गया तो भैया वो तो बन गया एक बार, और बन गया तो बन गया संवैधानिक, अब तो अब संवैधानिक पावर है उसके पास। ये जो बाकी हैं, जैसे एनसीडब्ल्यू आया, राष्ट्रीय महिला आयोग, तो और इसके अलावा भाई NHRC, national human rights commission, तो ये सारे जो बने हैं ये अपने अपने एक्ट के अनुसार बने हैं। पार्लियामेंट ने अलग अलग एक्ट पास किए हैं इनको बनाने के लिए, तो ये अपने पार्लियामेंट के बनाए एक्ट से आए हैं। और एनसीएससी हुआ, एनसीएसटी हुआ, <coughs> यूपीएससी हुआ, ये सारे के सारे कमीशन आए हैं संविधान के अपने प्रोजेक्शन से, संविधान के अपने वूम्ब से, अपने पेट से पैदा हुए संविधान के। इनको तो पार्लियामेंट ने अपने एक्ट से बना के रख दिया कि आप भी हो और आपके पास भी लॉ, लॉ की ताकत है, आपके पास भी फोर्स ऑफ लॉ है, आप एक्ट कर सकते हो, डिसीजन ले सकते हो in the public good, in the public domain, लोगों की भलाई के लिए, जनहित के लिए। खैर आए कैसे ये, तो हमें पता चला जब हमने आर्टिकल 338 की लैंग्वेज पढ़ी। 338 की लैंग्वेज में शुरू में ही जिक्र कर दिया गया था ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन में कि एक स्पेशल ऑफिसर होना चाहिए for schedule caste and schedule tribes.
धीमे धीमे जैसे समय आगे बढ़ा, हमने उसको एक मल्टी मेंबर कमीशन बनाया। अभी देखते हैं क्या हुआ। तो तो पहले एक स्पेशल ऑफिसर होना चाहिए, मतलब एक सिंगल पर्सन, एक सिंगल फ्यूचर, एक ब्यूरोक्रेट होना चाहिए, सीनियर ब्यूरोक्रेट हो, हाई लेवल उसका करियर हो, काफी उन्हें एक्सपीरियंस हो पब्लिक, अपने पब्लिक लाइफ में, ठीक है। और ये क्या करेंगे, ये सारे मैटर्स जो भी होंगे रिलेटिंग टू कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स, जो भी हमने एससीज और एसटीज के लिए किए हैं, ये उनका ध्यान रखेंगे, उनका पालन करवाएँगे, ताकि इनके साथ एससीज और एसटीज के साथ कोई अहित ना होने पाए, ठीक है। अब फिर हमने बाद में जब इसको normal working day to day life में बोलना शुरू किया कि आप हो एक commissioner for SCs and STs, ठीक है, और इनको सेम ड्यूटी इनको पकड़ा दी कि सर अब आपसे, अब आपके पास मैंडेट है, आपके पास ऑफिस है ये सारी बातों की सुनवाई करने के लिए कि अगर कोई एट्रोसिटी हुई है किसी अगर एससी के ऊपर, कि किसी एट्रोसिटी हुई है किसी एसटी के ऊपर, किसी बैकवर्ड क्लास की कम्युनिटी के ऊपर, कोई और माइनॉरिटी के ऊपर, तो प्लीज आप सुनेंगे। यहां पे जब आप बात, जब आप आर्टिकल 338 पढ़ोगे तो इसमें एक क्लॉज है जो कहता है कि आप इनका भी ध्यान रखना, ये भी यहीं के यहीं जुड़े हुए हैं, एंग्लो इंडियंस। जब हम इनकी बात करते हैं एससीज की, तो आर्टिकल 338 के अनुसार आप हमेशा साथ में इनको भी लेके चलना, एंग्लो इंडियंस, क्योंकि ये भी एक माइनॉरिटी हैं और कई सारे ऐसे लोग हैं जो <clears throat> आज एंग्लो इंडियंस के वंशज हैं। जब इंडिया आजाद हुआ तब हमने देखा कि कई सारे ऐसे ब्रिटिश, जैसे कहते हैं ब्रिटिश लीनिएज के लोग थे, तो क्या हो सकता है उनके फादर या मदर या ग्रैंड पेरेंट्स या कोई जना उनके फैमिली लाइनअप में वो बाहर से था, ब्रिटेन से था, पर उन्होंने इंडिया को छोड़ा नहीं, वो यहीं रहे। तो हमने बोला कि आप हो अब से एंग्लो इंडियंस, आधे अधूरे, जैसे अमेरिकन अफ्रीकन होते हैं, अफ्रीकन अमेरिकन होते हैं, तो हमने कहा आप, आप हमारे यहाँ रह रहे हो, ठीक है, आप माइनॉरिटी भी हो, ठीक है। हमारे यहाँ प्रावधान भी था इनके लिए दो सीटों का नॉमिनेशन का, याद है जो हमारे राष्ट्रपति जी भेजते हैं दो नाम नॉमिनेट करते हैं, कहाँ करते हैं नॉमिनेट? राज्यसभा लोकसभा कहीं तो करते ही हैं, बताना मुझे, ठीक है। अब इनको बोल, अब हमने कहा आर्टिकल 338 में खाली एस सी एस टी की बात नहीं है, इनको भी याद रखिएगा, ये भी माइनॉरिटी हैं। And whenever you hear these words then they, they, then this has to be construed कि इसमें इनका भी जिक्र है पीछे पीछे साथ ही साथ में, ठीक है। हम आगे गए, हमने कहा आगे बताओ, 30 साल हो गए आजादी को। फिर हमने कहा अब सरकार एक रेजोल्यूशन लेके आई है जिसमें बात करी गई है कि एक मल्टी मेंबर कमीशन बनाया जा रहा है for SC and ST together, दोनों के लिए एक साथ। अभी <clears throat> एक रेजोल्यूशन से पास हुआ है। दूसरी बात, ये नॉन स्टैट्यूटरी है, जिसका मतलब है कि अभी कोई नो, अभी कोई एक्ट पास नहीं हुआ है, नो एक्ट पास्ड। जब तक स्टैट्यूट, जब तक लॉ पास ना हो जाए, अधिनियम पास ना हो जाए, तब तक हम बोलेंगे कि भैया आप हो नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी, जैसे सीवीसी या हमारा जो सतर्कता हमारा जो अभियान होता है, आयोग होता है, तो सीवीसी एक रेजोल्यूशन के थ्रू पास हुआ है।
जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, ठीक है। अब इसके बाद हमने कहा कि ये जो कमिश्नर साहब हैं फॉर एस सी एंड एस टीज, आप अभी चलते रहो, आप अभी काम जानते हो, आप काम करते हो, तो आप लगे रहो। Office of commissioner for S and S Ts also continue to exist. अभी चल रहा है, एक तरफ एक कमीशन चल रहा है जो कि नॉन स्टैट्यूटरी है, जो कि जिसके पास अभी लॉ की ताकत नहीं है, साथ में एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है वो भी बरकरार है, ठीक है। हम आगे गए, हमने कहा और आगे बताओ। फिर एनसीएसटीज एक कमीशन बोलना शुरू कर दिया गया। सरकार ने दोबारा एक अनदर रेजोल्यूशन पास किया, इसके बाद बोला कि हम इनके इस, इस कमीशन के फंक्शन को मॉडिफाई कर रहे हैं और <coughs> हम इसको रीनेम कर रहे हैं National Commission for SCs and STs. अभी भी एक्ट पास नहीं हुआ, ठीक है। एक्ट कब पास हुआ? एक्ट हुआ पास नाइनटीन सॉरी 2003 में, अभी भी नहीं। तो 1990 में जब 65 सीएए आया, उस समय बोला गया कि ऐसा करते हैं, हम एक high level multi member body बनाएंगे, high level multi member body जिसका नाम होगा NCST, sorry NCSC and ST, ऐसे करके पूरा नाम है। अभी तक एससी एसटी का विभाजन नहीं हुआ है, वो आगे होगा यहां पे, ठीक है। और सिंगल जो स्पेशल ऑफिसर था जिसको हमने कमिश्नर बोलना शुरू किया था, हमने कहा अब आपकी जरूरत नहीं है, अब एक मल्टी मेंबर बॉडी है, इसको दो काम, ये संभाल लेगी, ठीक है। इस बॉडी ने रिप्लेस कर दिया कमिश्नर को for S C and S Ts और एज वेल एज द, और फिर ये जो कमीशन सेटअप हो गया, ठीक है, बाय द रेजोल्यूशन ऑफ 1987, ठीक बात है। 2003 आया, वाजपेयी जी की सरकार आई, इन्होंने एक काम किया कि हम बाइफर्केट करते हैं एनसीएससी को और एनसीएसटी को, दो चीजों में। जो पहले एक कमीशन था NC for SCs and STs, हम बोलेंगे एक एनसीएससी होगा, एक एनसीएसटी होगा थ्रू एन अमेंडमेंट 338A। यहां पे अमेंडमेंट आ गया है, यहां पे एक अल्फाबेट जुड़ गया है आर्टिकल के आगे, दैट मींस उस आर्टिकल को इंसर्ट किया गया है, ये हुआ, ठीक है। तो दो आयोग बन गए डिफरेंट डिफरेंट। अगला चैप्टर ये वाला है, ठीक है। अब इनके देखो अभी आगे क्या हुआ है। जब 2003 में बना दिया गया, दैट मींस 2004 से इनके पास संवैधानिक पावर आई, जो हमारी स्टैट्यूट की पावर आई, तो 2004 से हमारा पहला हम कमीशन बोलेंगे उसको, ठीक है। तो ये सारे <clears throat> अभी तक चेयरपर्सन रहे हैं और प्रोफेसर रामशंकर कठेरिया जी से तो मैं पर्सनली मिला भी हूं, and <clears throat> he was an MP from Agra. फिर ठीक है, हम आगे चले। हमने कहा कि कौन कौन है इसमें, चेयरपर्सन तो हो ही गए, चेयरपर्सन के साथ उनके एक वाइस चेयरपर्सन होंगे और तीन बाकी और सदस्य होंगे, तीन मेंबर और हैं। कैसे हो रहा है अपॉइंटमेंट? अपॉइंटमेंट हो रहा है only by the president by a warrant under his hand and seal. राष्ट्रपति जी इनका अपॉइंटमेंट करेंगे। देखो लॉ की लैंग्वेज में कई बार ही और हिम और हिज लिखा जाता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि लैंग्वेज जेंडर न्यूट्रल नहीं है। वो जब हम ऑफिस का जिक्र कर देते हैं तो पुराना इंग्लिश, पुराना एंग्लिसाइज्ड इंग्लिश है ये, तो उसमें कोई इसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है कि कभी-कभी आप अगर सोचो कि कभी भी इसमें जेंडर न्यूट्रल वर्ड नहीं यूज करे गए हैं या किसी को लगे कि देखो जो फेमिनिन नेचर है उसको इग्नोर किया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हम जब लिखते हैं कि बाय कि भाई राष्ट्रपति जी अपॉइंटमेंट करेंगे by a warrant under his hand and seal, that means कि प्रेसिडेंट मैम कर रही है उनका अपॉइंटमेंट। अब इन सारे चेयरपर्सन्स का, वाइस चेयरपर्सन्स का, मेंबर्स का सर्विस टेन्योर कितना होगा, सर्विस कंडीशन कैसी होगी, ये सब कैसी होगी, this is all determined by the president itself. यहां पे प्रेसिडेंट का मतलब है सीओएम। समझ में आ गई बात? राष्ट्रपति जी तो नहीं करेंगे खुद, वो तो यूनियन कैबिनेट बताएगी उनको, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बताएगा कि सर हम ऐसे ऐसे इनका बना रहे हैं कि इनका ऑफिस ऐसे होगा, सब कुछ ऐसे होगा। और इनका टेन्योर इज जनरली, जनरली होता है तीन साल। तीन साल जितने भी ये लोग होते हैं, they are eligible for a second term but no more, only and only two times आप बन सकते हो। ठीक है, ठीक है, चलो ठीक है। अभी जो लेटेस्ट, जो, जो चेयरपर्सन थे उन्होंने रिजाइन किया है फॉर पर्सनल रीजंस। तो करंट स्टेटस में एज ऑफ टुडे दिसंबर 2023 हमारे एनसीएससी में अभी <clears throat> चेयरमैन की कुर्सी खाली है। यहां पे अगर आपको दिख नहीं रहा हो तो दूर से हो सकता है व्हाइट बैकग्राउंड में ना दिख रहा हो, पर चेयरमैन की और चेयरमैन के पीएस की जो पर्सनल सेक्रेटरी होंगे इनके, तो चेयर की भाई दोनों चेयर अभी इस समय खाली हैं। और जो ये मेंबर हैं वाइस चेयरमैन श्री अरुण हल्दर जी, ये समय भूमिका निभा रहे हैं चेयरमैन की भी। ठीक बात है, एक मेंबर की और अभी वैकेंसी और है, हो सकता है किसी वजह से नहीं भरी गई हो या कोई और काबिल कैंडिडेट ना मिल रहा हो, जो भी हो, ठीक है, समय आने पे ये सब भर जाएगा। ठीक है, ये इनका स्ट्रक्चर है कि अब इस ऑफिस का अपना सेक्रेटरी श्री गुड्डे श्रीनिवास जी हैं इस समय आईएएस, और ये इस समय सेक्रेटरी हैं एनसीएससी के। ठीक है, फिर इनके अंडर एक और जॉइंट सेक्रेटरी भी हैं। ठीक है, फिर उनके अंडर बहुत सारे और भी लोग हैं, ये एसएसडब्ल्यू का डिपार्टमेंट देखते हैं, ये एडमिन का डिपार्टमेंट देखते हैं, ये सारे आप नाम देख सकते हो। ठीक है, ओके, फिर आगे बताओ। फंक्शनिंग मेन मेन इनकी यही है कि आपको प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स देखना है, एससीज के साथ कभी कोई आ, और दुर्घटना ना हो जाए, कुछ और ऐसा मतलब आ, कोई अपराध ना होने पाए इनके साथ, जैसे ऐसे वाले मैटर जो इनके एट्रोसिटी से ताल्लुकात रखते हैं, जैसे कि सिविल राइट्स एक्ट, जिसको हम पहले बोलते थे प्रोटेक्शन ऑफ, सॉरी, इनको, इनको, इनको हम पहले बोलते थे, एक बहुत ही हार्श वर्ड यूज करते थे, उसको हमने चेंज कर दिया। हमने बोला कि ये है सिविल राइट्स एक्ट। ठीक है, और इसमें हम ये सब देखेंगे कि भैया बॉन्डेड लेबर एक्ट का याद रखना मैटर क्या है, बंधुआ मजदूरी नहीं हो जाए, मिनिमम वेज एक्ट मतलब मिनिमम वेज सबको मिलती रहे, ऐसा नहीं हो किसी के साथ कोई जैसे कहते हैं गिरमिटिया मजदूरी ना हो जाए, कोई बंधुआ मजदूरी ना हो जाए, जैसे इंडेंचर्ड सर्विट्यूड, ये सब काम ना होने पाए कभी किसी एससी के साथ। फिर हम देखेंगे इनका सर्विस सेफगार्ड विंग।
एक ये डिपार्टमेंट भी है जिसमें सरकारी एम्प्लॉइज का प्रमोशन, उनका रिजर्वेशन, उनके नंबर ऑफ सीट्स, वो सब सिक्योर है कि नहीं, एश्योर्ड है कि नहीं डिपार्टमेंट में, उनका रिप्रेजेंटेशन है कि नहीं पूरे विभाग में, वो सब deals with individual representations on service safeguards, to review and monitor the implementation of reservation policy, ये करेंगे ये। फिर economic and social development wing, ये पब्लिक सेक्टर में होता है, जैसे development of S Cs, particularly implementation monitoring of plan scheme of central या स्टेट सरकार। कोई कोई जो स्कीमें आती हैं तो उसमें एस सीज के लिए बेनिफिट क्या है, क्या कैसे उनका और उत्थान हो सकता है, ये सब बातें। To inquire into specific complaint with respect to the deprivation of rights of S Cs, कि कभी अगर किसी एससी का अधिकार का <clears throat> हनन हो गया तो वो कहाँ जाए, किससे बात करे, तो उनका सारा इकोनॉमिक प्लानिंग, उनका सोशल डेवलपमेंट, वो सबकी जिम्मेदारी। तीन डिपार्टमेंट हो गए जो सामने सामने दिख रहे हैं। खाली यही नहीं है, काम और भी हैं, काम कैसे कैसे देखते हैं। अब सारे मैटर को इन्वेस्टिगेट करना, मॉनिटर करना, ये पढ़ना, ये समझना कि इनके कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड जो, जो, जो जितने भी हैं और लीगल सेफगार्ड जो भी हैं एससीज के, तो हम उनको, हम उनको प्रिजर्व करे हुए हैं कि नहीं, हम उनकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि नहीं, कि भाई कानून तो बना के रख दिया है पर पता चल रहा है कि अभी भी शोषण जारी है, ये सब इनको मॉनिटर करना है, ये देखना है इनको। फिर दूसरा काम कि ये इंक्वायर करेंगे, पता करेंगे अगर कोई कंप्लेन आ गई तो रिस्पेक्ट टू द डेवलप, ये कि अगर कोई राइट्स का डेप्रिवेशन हो गया तो, अगर एससीज के किसी राइट्स का हनन हो गया तो, या किसी भी राइट को अगर उन्होंने एब्रोगेट किया या एब्रिज किया किसी के फ-, अ, किसी एससी के अगर फंडामेंटल राइट को, तो उनको सबको सेफगार्ड करना है, ठीक है, ये भी करेंगे। To participate and advise in the planning process of socio economic development of SCs and to evaluate the progress of the development under the union और स्टेट। कि जब भी यूनियन और स्टेट सरकारें कोई कोई स्कीम लाएँ, कोई, कोई, कोई पॉलिसी लाएँ, कुछ लाएँ, तो ये अपनी एडवाइस जरूर दें, ये पार्टिसिपेट करें उसमें, ये बताएँ उसमें कि नहीं नहीं इसमें हमारे लोगों के लिए सेफगार्ड आपने सही से नहीं लगाए हैं, या ये बताएँ कि ये आप स्कीम तो लेके आए हो ठीक है, पर क्या ये एक्चुअल में पहुँच पाएगी कि नहीं गाँव तक, सब जगह तक और शहर में भी। फिर to present to the president, राष्ट्रपति जी को एनुअली और बाकी किसी भी और समय अपनी अपनी रिपोर्ट देना, reports upon the working of those safeguards, काम हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, राष्ट्रपति जी उसको फिर टेबल करेंगे पार्लियामेंट में, अभी वो भी आगे है, देखते हैं। फिर to make recommendations as to the measures that should be taken, कि आगे और क्या हो सकता है, क्या हमको कोई एक्ट को स्ट्रॉन्ग करना है कि नहीं, किसी एक्ट को डाइल्यूट करना है कि नहीं, रिजर्वेशन को और देखना है कि नहीं, ये सारे टॉपिक <clears throat> चाहे यूनियन हो चाहे स्टेट हो, अगर कोई अपने सेफगार्ड लाना चाह रही है, कोई सरकार कोई नीति लाना चाह रही है for the effective implementation of those safeguards and other measures for the protection, welfare and development, socio-economic development of the SCs, ये भी देखेंगे ये। फिर to discharge such other functions in relation to the protection, welfare and development of the SCs as the president may specify. अगर राष्ट्रपति जी कुछ और मैटर दे दें इनको जो इसमें लिस्ट नहीं है, पता चला बाद में, लेकिन राष्ट्रपति जी ने बोला, मतलब सरकार ने बोला कि प्लीज आप इस पे इस पे चर्चा करें, हम एक स्पेशल टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं, प्लीज इस पे अपना मत रखें और हमको बताएँ कि क्या करें हम। ठीक है, ये सब काम हो गए। हम आगे चले, हमने कहा बताओ ये रिपोर्टें जो जा रही हैं कहाँ जा रही हैं। तो एनसीएससी अपनी रिपोर्ट एनुअली तो देगा ही देगा, पर हो सकता है at any other time they see fit, at any other time they see fit, मतलब it sees fit. हो सकता है राष्ट्रपति जी को तो देनी हो रिपोर्ट, अगले साल देनी हो, पर हमें लग रहा है कि हम पूरी रिसर्च कर चुके हैं और अभी इस समय एक मैटर इंपॉर्टेंट है, अभी हम दे रहे हैं रिपोर्ट, it sees fit. जल्दी भी दे सकते हैं, साल में दो तीन बार रिपोर्ट दे दी, ये भी हो सकता है। फिर ये रिपोर्ट चली गई राष्ट्रपति जी के पास, राष्ट्रपति जी इस रिपोर्ट को टेबल करेंगे पार्लियामेंट में। ठीक है, places all such reports before the parliament. अब पार्लियामेंट में जब ये अपनी रिपोर्ट टेबल करेंगे, इनकी रिपोर्ट, तब उसमें साथ में एक ये मेमोरेंडम भी देंगे, एक ये लेटर और देंगे लिख के कि साहब ऐसा हुआ था, एनसीएससी ने हमको कई सारी रिकमेंडेशन दी, हमने उसमें से कुछ मानी कुछ नहीं मानी, और जो मानी हमने उस पर क्या क्या काम किया, तो ये सारा सब कुछ उस पर लिख के लेके जाएँगे। अब ये लेके जाएँगे मतलब इनकी सरकार, राष्ट्रपति के नाम पे जो सरकार चला रहे हैं, जो, जो प्राइम मिनिस्टर, तो president also places a memorandum explaining the action taken on the recommendation made by the commission. Commission ने अगर कोई रिपोर्ट दी और साथ में कोई रिकमेंडेशन भी दी, तो आप ये पूरा लिख के बताओ कि आपने उस पर कितना काम किया, और अगर कोई काम नहीं किया तो ये भी बताओ क्यों नहीं किया, नॉन एक्सेप्टेंस क्यों हुई थी, along with reasons for the non acceptance of any such recommendation. अगर कोई रिपोर्ट दी गई है then why did you not, why did you not implement it. अगर उन्होंने कोई रिकमेंडेशन दिया है then why did you not accept it, क्यों नहीं किया। उधर चलो स्टेट्स की तरफ, स्टेट्स में भी एक चीज हो रही है कि राष्ट्रपति जी के पास अगर कोई रिपोर्ट आती है एनसीएससी की with respect to any state सरकार, कोई छोटे भाई के लिए कोई रिपोर्ट आ गई है, अब ये क्या करेंगे राष्ट्रपति जी, ये रिपोर्ट भेजेंगे स्टेट के गव-, स्टेट के गवर्नर को, ठीक है, क्योंकि रिपोर्ट थी स्टेट की गवर्नमेंट के लिए, ठीक है, तो गवर्नर साहब को भेज दी गई। गवर्नर साहब इस रिपोर्ट को प्लेस कर देंगे बिफोर द स्टेट की विधानसभा, ठीक है। साथ में विधानसभा में जाने के समय ये रिपोर्ट में ये भी जाएगा कि साहब इस स्टेट की सरकार ने ये क्यों नहीं, ये क्यों अपनी रिकमेंडेशन नहीं मानी है। जब एनसीएससी ने स्टेट सरकार के लिए एक रिपोर्ट बना के साथ में और दी थी कि लो साहब जरा ये रिपोर्ट भी है, जरा इसको देख लेना एक बार क्या हुआ इसमें। फिर क्या होता है कि इसमें फिर ये भी लिखा जाएगा कि स्टे-, भाई स्टेट गवर्नर को तो दे दी हमने, अब राष्ट्रपति जी ने भिजवा दी रिपोर्ट के जाओ जरा अब इनको जरा टेबल करवाओ पूरे विधानसभा में। फिर विधानसभा में एमएलए लोग पूछेंगे कि स्टेट की सरकार से कि जब राष्ट्रीय आयोग ने आपसे बात करी थी तो आपने क्यों नहीं मानी इनकी बात, क्या वजह थी, वो फिर यहाँ इन्हें बताना पड़ेगा। Memorandum explaining the action taken on the recommendation of the commission and also all the non acceptance, अगर आपने कोई एक बात नहीं मानी है तो भी ठीक है, हो गया काम। फिर हम आगे चले और बताओ पावर्स बताओ क्या क्या ताकतें हैं। तो जब ये किसी मैटर की सुनवाई करते हैं, कोई इंक्वायरी कर रहे होते हैं, तो इनके पास सारी पावर होती है of a civil court. Civil court, कोई क्रिमिनल कोर्ट वाली बात नहीं, ये यानी कि यहां पे तय करेंगे जवाबदेही, जवाबदेही, मतलब किसकी लायबिलिटी बनती है, ये वाली बात। क्रिमिनल कोर्ट में तो तय होता है कि अपराध है, ये है, वो है। सिविल सिविल कोर्ट में जनरली जब कोई सूट, सिविल सूट जब ट्राई किया जाता है तो पता चलता है कि किसकी जवाबदेही है, ठीक है, in particular in respect of these matters. कैसे कैसे कर सकते हैं ये? समनिंग, बुलाना किसी को और एनफोर्स कराना किसी की attendance of any person from any part of India and examining him on oath. Assam से बुला लिया, तमिलनाडु से बुला लिया, आओ दिल्ली और सामने बैठो, पहले शपथ लो और उसके बाद बोलो कि अब जो बोलोगे सच बोलोगे, सच के सिवा कुछ नहीं बोलोगे। फिर आपसे हम सवाल पूछेंगे, क्या आपने ऐसा किया था? कहेंगे कमीशन के सामने आप झूठ नहीं बोल सकते, वरना it is called perjury. Perjury ये पता होगा कईयों को वर्ड, इसका वर्ड नहीं पता है तो पूछना, मैं बताऊंगा, पर परजरी वर्ड का मतलब आपको पता होना चाहिए। परजरी मीन्स कि कमीशन के सामने, कमेटी के सामने आप अगर जानबूझ के झूठ बोला है तो that is called कि you committed a perjury, तुमने झूठ बोला है सामने कमीशन के, ओथ के समय, when you are under oath, तुम शपथ ले रखी उस समय तुम जाके गलत बात कह आए, that's a that's a crime, फिर तो सजा मिलेगी। फिर requiring the discovery and production of any document, कोई भी दस्तावेज, कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी कागजात बुला लिया, मंगा लिया, लाओ लेके आओ, क्या हुआ था। रिसीविंग एविडेंस ऑन एफिडेविट्स, अगर शपथ पत्र दिया है किसी ने कि सर मैं एफिडेविट लिख के दे रहा हूं, मैं शपथ करके दे रहा हूं कि मैं जो बोल रहा हूं सच बोल रहा हूं, उसका एफिडेविट, उस एफिडेविट के खिलाफ के, के साथ में अपना अपना कोई सबूत भी दो, कैसे सच कह रहे हो तुम, माने कैसे, सबूत लाओ पहले, वो भी लेके आएंगे। Requisitioning any public record from any court और ऑफिस, किसी भी पब्लिक कोर्ट से, पब्लिक ऑफिस से कोई भी दस्तावेज मंगाना, कोई भी रजिस्टर मंगाना, कोई भी बुक अकाउंट कुछ भी मंगाना, ठीक है। Issuing summons for the examination of witnesses, <clears throat> अगर किसी <clears throat> अगर किसी चश्मदीद को बुलाना है कि इस केस में कोई चश्मदीद है कि नहीं, हाँ सर है, वहाँ कैमरा लगा हुआ था उस दुकान के बाहर तो हमें पता है, दुकानदार को बुलाओ, सीसीटीवी फुटेज मंगाओ, वो सब ठीक है, वो हो जाएगा। अब इसके बाद any other matter which the president may determine, जो राष्ट्रपति जी मतलब सेंट्रल सरकार जो इनसे कह दे कि प्लीज इस पे भी आप इंक्वायरी शुरू करो, शुरू कर दो इंक्वायरी, तो ये कर सकते हैं। अब आगे चले, हमने कहा सेंट्रल सरकार और स्टेट सरकार they are required, इनकी इनके पास आ, मजबूरी तो नहीं कहेंगे, पर हम ये मानना चाह रहे हैं कि they are required to consult the commission on all major policy matters affecting the SCs. Already हमारे पास स्टेट सरकारों में एक मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स तो होते ही हैं, ठीक है, एक मिनिस्टर फॉर डेवलपमेंट होते हैं, सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट होते हैं, तो इसके अलावा भी एनसीएससी से भी से भी पूरी वार्तालाप होनी चाहिए, इनका कंसल्टेशन होना चाहिए और इनके साथ पूरा रिकमेंडेशन इनकी सुननी चाहिए, ठीक है। Commission has to investigate all matters pertaining to the constitution and other legal safeguards of for the Anglo Indian community, जो मैंने पहले बताई थी आपको ऊपर कि जहां जहां भी एंग्लो कि जहां जहां भी आर्टिकल 338 में लिखा हुआ है एनसीएससी, तो या या भैया special officer for schedule caste, तो वहां पे पढ़ा जाना चाहिए special officer for schedule caste and Anglo Indians, दोनों चीजें।
अब 2018 तक तो कमीशन के पास ये भी जिम्मेदारी थी कि आप डिस्चार्ज करोगे similar functions with regard to the other backward classes also, 2018 तक। अभी जाके 102वें अमेंडमेंट के बाद हमने कहा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम आपसे हटा रहे हैं, ये आप छोड़ दो, क्योंकि इसकी वजह से हमारे सामने क्या बना है, एन से शुरू होता है, चार लेटर हैं, एन सी बी सी, ये बना है लेटेस्ट आयोग। ठीक है, चलो बन गया, हम आगे चले, हमने कहा लो चैप्टर ही खत्म हो गया। अब ऊपर एक क्वेश्चन देखते हैं, इसका क्वेश्चन अच्छा है। So according to the constitution of India, it is the duty of the president to cause to be laid before the parliament which of the following. कौन सी कौन सी रिपोर्ट? क्वेश्चन बहुत अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि राष्ट्रपति जी के पास रिपोर्ट्स का तांता लगा रहता है, कई सारी रिपोर्ट आती हैं, कोई कोई कमेटी, कोई कमीशन, कोई आयोग, कोई और कुछ ना कुछ अपनी रिपोर्ट भेजते ही रहते हैं। पर प्रेसिडेंट साहब पार्लियामेंट में कौन सी कौन सी रिपोर्ट भेजेंगे? Answer, recommendation of the Union Finance Commission, obviously yes, Aditya sir ने पहले ही पढ़ाया है, अभी दो लेक्चर पीछे यही पढ़ा था हमने। The report of the Public Accounts Committee, है सही है क्या? मैं डाउट कर रहा हूं, ठीक है। The report of the CAG, correct. The report of the NCSC, correct. इस पे मैं डाउट क्यों कर रहा हूं? ये नहीं है आंसर, ये है ही नहीं। तो वन, थ्री एंड फोर आंसर है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी करती है सारा इन चीजों का बही खाता लिखती है, जोड़ती है, सारी डिफेंस की, रेलवे की, सब तरह की रिपोर्ट्स पे, पेश करती है, और ये कमेटी अपने आप से ही रिपोर्ट टेबल करती है सारे पार्लियामेंट में, सारे एमपीज के लिए report in parliament. Public account committee बनी कहां से है? पार्लियामेंट से तो बनी है। पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरपर्सन कौन होता है? Ex officio. तो ठीक है, ये करती है। अब इसके अलावा पार्लियामेंट में जब राष्ट्रपति जी अपनी रिपोर्ट्स डालते हैं, जब भिजवाते हैं, तो वो कौन-कौन से अकाउंट, तो वो कौन-कौन सी कमेटी, कौन-कौन से कमीशन और जो होते हैं जिनकी रिपोर्ट डालते हैं? क्या इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट डालते हैं वो, या यूपीएससी की डालते हैं वो रिपोर्ट? मुझे बताना जरा, ठीक है। सो, यहां पे हमारा ये चैप्टर छोटा सा खत्म हो रहा है। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर में चलेंगे जिसका नाम होगा NCST। Till then, you keep studying, stay safe, good luck.